नमस्कार, स्वागत है आपका N27news में। आपके साथ मैं हूं संजीवनी चौधरी। उत्तरकाशी में धसी टनल में फंसे 40 मजदूरों को बाहर निकालने के लिए हर संभव प्रयास किया जा रहा है। पाँच दिन यानी 120 घंटों का वक्त बीत गया है, अब तक मजदूरों को बाहर नहीं निकाला जा सका। राहत और बचाव कार्यों में शामिल अधिकारियों ने कहा कि मलबे के माध्यम से पाइपों को धकेलने में छेद करने की तुलना में अधिक समय लगता है, खासकर अगर ये सुनिश्चित करना हो कि वेल्डिंग के बाद पाइपों में कोई दरार ना हो। ये पूछे जाने पर कि मशीन 4 से 5 मीटर प्रति घंटे की अपेक्षित ड्रिलिंग गति क्यों हासिल नहीं कर पा रही है, राष्ट्रीय राजमार्ग और बुनियादी ढांचा विकास निगम लिमिटेड के निर्देशक अंशु मनीष खलखो ने बताया कि मशीन पर पाइपों को संरेखित करने और उन्हें ठीक से वेल्डिंग करना उनको आगे बढ़ाने से पहले समय लगता है। खलखो ने आगे दावा किया कि रेस्क्यू ऑपरेशन की धीमी प्रगति के पीछे ड्रिलिंग मशीन का डीजल चालित होना है। उन्होंने कहा, ये एक बंद जगह में काम करने वाली डीजल से चलने वाली मशीन है, इसलिए कंप्रेसर के साथ निश्चित समय अंतराल पर वेंटिलेशन की भी आवश्यकता होती है। इन प्रक्रियाओं से पैदा होने वाला कंपन संतुलन को बिगाड़ सकता है। उन्होंने आगे कहा, हम एक रणनीति के साथ काम कर रहे हैं, लेकिन इसे मजबूत करना होगा ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि बीच में कुछ भी गलत ना हो। खलको ने आगे कहा कि मशीन संतोषजनक ढंग से काम कर रही है और जैसे जैसे मलबे के माध्यम से आगे बढ़ने में प्रगति होगी और बचाव कर्मी इस सिस्टम के आदी हो जाएंगे, गति बढ़ती जाएगी। उन्होंने बताया कि बचाव अभियान निर्बाध रूप से जारी है। इसके लिए बैकअप के तौर पर इंदौर से एक और ऑर्गन मशीन मंगाई जा रही है। आपको बता दें, उत्तरकाशी के सिलक्यारा टनल में 100 घंटे से भी ज्यादा वक्त से फंसे मजदूरों को बाहर निकालने के लिए नई ऑर्गन मशीन ने काम शुरू कर दिया है। देर रात तक टनल में 900 किलोमीटर व्यास के 6-6 मीटर के तीन पाइपों को 18 मीटर तक बिछा दिया गया था। रात साढ़े बारह बजे चौथे पाइप को जोड़ने का कार्य शुरू हो गया। टनल में कुल 60 मीटर तक ऐसे 11 पाइप बिछाए जाएंगे। इन्हीं पाइप से रास्ता बनते हुए मजदूरों को बाहर लाया जाएगा। उम्मीद जताई जा रही है कि देर रात तक मजदूरों को बाहर निकाल लिया जाएगा। वहीं आपको बता दें कि टनल में विगत रविवार से फंसे लोगों की जान बचाने को oxygen सप्लाई के साथ खाद्य पदार्थ भी भेजा जा रहा है। रेस्क्यू टीम द्वारा टनल में फंसे लोगों की उनके परिजनों से भी फोन पर लगातार बात कराई जा रही है। दूसरी ओर रेस्क्यू टीमों द्वारा लगातार संपर्क बनाते हुए लोगों का हौसला भी बढ़ाया जा रहा है।
जानकारी के लिए आपको बताते चलें कि रविवार सुबह साढ़े पाँच बजे भूस्खलन की वजह से आए मलबे के कारण सिलक्यारा टनल में बंद हो गई थी। उस वक्त उसमें 40 मजदूर मौजूद थे। ये स्थान सिलक्यारा की ओर से बनाई जा रही टनल से 270 मीटर भीतर है। आज मजदूरों को टनल में फंसे 120 घंटे से भी ज्यादा का वक्त बीत चुका है। अभी के लिए इतना ही, फिर जुड़ेंगे ऐसी बड़ी खबरों के साथ N27news पर, पकड़ हर खबर पर।
आप देख रहे हैं N27news, पकड़ हर खबर पर।